सबसे पहले एक रिक्वेस्ट, यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस चैनल के वीडियो मिलते रहें।
इसलिए कि तुमसे ही परिवेष्टित आच्छादित रहने का रमणीय यह उजेला अब सहा नहीं जाता, नहीं सहा जाता। अब इन चार पंक्तियों में कवि क्या कहता है, पहले आप सुन लीजिए। कवि अपनी प्रिया को संबोधित करते हुए कहता है कि तुमने जो मेरे ऊपर आकर्षण आकर्षित कर, आकर्षित उजाला जो मेरे चारों ओर से ढक रखा है, मतलब जो उसे प्रेरणा देती रहती है, ऐसी प्रिया को संबोधित करते हुए कहता है कि जो तुमने मेरे जीवन को उजाले से ढक रखा है, मतलब मुझे अंधेरा कभी फील ही नहीं होता, यानी महसूस ही नहीं होता, तो ऐसे उजाला, ऐसा उजाला अब मुझसे सहा नहीं जा रहा है, मतलब मैं अब उस उजाले से अब दूर रहना चाहता हूँ ताकि मैं स्वावलंबी बन सकूँ। ऐसा ही कुछ हम पढ़ने जा रहे हैं। देखिए, इसलिए कि तुमसे ही परिवेष्टित, परिवेष्टित का अर्थ होता है चारों ओर से, और आच्छादित ढका हुआ। किससे चारों ओर से ढका हुआ है? रमणीय उजेला। रमणीय माने आकर्षक, उजेला माने उजाला। ऐसे प्रकाश से जो आकर्षक है। कवि कहता है कि आकर्षक उजेला से मुझे चारों ओर से ढक रखा है। किसने? तुमने। तुमने मुझे, आ, तुम, तुमने मेरे जीवन को आकर्षक उजेले से ढक, चारों ओर से ढक रखा है, जो मुझसे अब सहन नहीं हो रहा, सहा नहीं जाता, नहीं सहा जाता, जो मुझसे अब सहा नहीं जाता, क्योंकि मैं अब आत्मनिर्भर बनना चाहता हूँ। ममता के बादल की मंडराती कोमलता भीतर पिराती है। जो तुमने ममता के बादल मेरे चारों ओर से मंडरा रहे हैं, अर्थात मेरे ऊपर ममता के बादल मंडरा रहे हैं, अर्थात दूसरे शब्दों में कहूँ तो इतना मोह, इतना लगाव, इतनी प्रेरणा जो प्रिया के द्वारा कवि को मिली है, वह अब भीतर पिराती है। भीतर पिराती है मतलब अंदर पीड़ा देती है, पीड़ित पिराती माने पीड़ा देना। तो कवि कहता है कि जो ममता के बादल हैं जो मेरे जीवन में मंडरा रहे हैं, ऐसे कोमल बादल अब भीतर पिराती हैं, मतलब मुझे अंदर से दुखी कर रहे हैं, अर्थात उसकी उन्हीं की वजह से अब मैं स्वावलंबी नहीं बन पाया हूँ। आगे देखिए, कमजोर और अक्षम हो गई है आत्मा यह, छटपटाती छाती को भव्यता डराती है। मेरी जो आत्मा है वो कमजोर हो गई है और अक्षम, अक्षम का अर्थ भी कमजोर ही होता है। अक्षम का सही अर्थ तो वैसे होता है जिसमें शक्ति न हो, अर्थात कमजोर। तो मेरी आत्मा अब कमजोर हो गई है और जो छाती है वो छटपटाती है। कब? जब भवितव्यता, भवितव्यता होती है भविष्य की आशंका, भविष्य की, जब मैं भविष्य के बारे में सोचता हूँ, जब मैं अपने भविष्य के बारे में सोचता हूँ कि मैं, मेरा जीवन कैसा होगा इन फ्यूचर, मतलब मेरा भविष्य कैसा होगा, तो मेरी छाती छटपटाने लगती है, क्योंकि उसके भविष्य में वो देख रहा है कि वह स्वावलंबी नहीं बन पाएगा। तो वह स्वावलंबी जब तक नहीं बन पाएगा तो वह अपना जीवन कैसे आगे बढ़ाएगा। तो इसीलिए कवि कहता है कि मेरी, मेरे भविष्य के बारे में मैं जब सोचता हूँ तो छाती छटपटाने लगती है और आत्मा इसकी वजह से ही कमजोर हो गई है। बहलाती सहलाती आत्मीयता बर्दाश्त नहीं होती। बहलाती हुई सहलाती हुई आत्मीयता माने अपनापन, अपनापन दिखाती हुई। ये किसकी है? ये प्रि, ये प्रिया के द्वारा दी गई अपनापन ही है जो उसे बर्दाश्त नहीं हो रहा, सहन नहीं हो रहा। अर्थात एक बार फिर से सुन लीजिए कि बहलाती सहलाती आत्मीयता बर्दाश्त नहीं होती। कवि कहता है मेरी प्रिया द्वारा जो मुझे आत्मीयता मिल रही है, अर्थात अपनापन मिल रहा है, जो बहला रहा है मुझे सहला रहा है, ऐसे ही बहलाता हुआ सहलाता हुआ अपनापन मुझसे अब सहन नहीं होता। अंतिम पैराग्राफ को देखते हैं। अब हम इस लास्ट पैराग्राफ में पढ़ेंगे कि कवि कुछ दंड पाना चाहता है। ये तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि वो दंड प्राप्त करना चाहता है, लेकिन अंत मन में अंत में इस पैराग्राफ में कवि कहता है कि मुझे दंड पाने के जो अलग अलग तरीके हैं वह मैं पाना चाहता हूँ ताकि मुझे अत्यधिक दुख सहन करना पड़े। अलग अलग तरीके वो कौन से हैं वो ये कवि ने बताया है इस पैराग्राफ में। कवि कहता है कि मुझे कुछ ऐसा दंड दो कि मैं अत्यधिक अंधेरे को सहन करूँ। अत्यधिक अंधेरा का मतलब अत्यधिक दुख सहन करूँ। और वो दुख या अंधेरा कहाँ का होगा? जैसे पाताल में अंधेरा होता है, पाताल में जब अंधेरा है तो वह दुख का प्रतीक माना गया है। तो अब उसके बाद अगर वहाँ पर भी गुफा हो, क्योंकि यहाँ पर भी अगर जमीन पर भी गुफा होती है यानी धरती पर, तो उस गुफा में भी अंधेरा होता है। और बिल, एक चूहे का बिल या किसी का भी बिल मान लीजिए, उसमें भी अंधेरा होता है। तो अगर किसी गुफा में, धरती पर कोई गुफा है, वह उसमें जब अंधेरा होता है और गुफा के अंदर भी कोई बिल है, तो उसमें कितना अंधेरा होगा, मतलब कितना ज़्यादा अंधेरा होगा। और वही गुफा अगर पाताल में है, क्योंकि पाताल में तो वैसे भी अंधेरा है, तो कितना अत्यधिक अंधेरा होगा उस बिल में जो पाताल की गुफाओं में है। ऐसा बिल जो पाताल की गुफाओं में है उसमें कितना अत्यधिक अंधेरा होगा, यानी अत्यधिक दुख सहन करने के लिए वो कुछ ऐसे तरीके बता रहा है कि मुझे इतना दुख प्राप्त करना चाहता हूं मैं कि वह कि मैं स्वावलंबी बन जाऊं। और एक और तरीका बताता है कि मैं दम घोटूं, यानी दम घुट जाए जिसमें, ऐसे धुएं वाले बादलों में लापता हो जाना चाहता हूं। मतलब ये दो तीन तरीके बताए। कवि कहता है कि मुझे इस तरह के दंड चाहता हूं ताकि मुझे अत्यधिक दुख सहन करना पड़े। अब देखिए क्या कहता है, सचमुच मुझे दंड दो कि हो जाऊं पाताली अंधेरे की गुहाओं में, विवरों में। गुहाओं माने गुफा में और विवरों माने बिल में। सचमुच मैं ऐसा दंड प्राप्त करना चाहता हूं। कवि कहता है कि मुझे कुछ ऐसा दंड दो, अपनी प्रिया को संबोधित किया ये भी, कि कुछ कि मुझे ऐसा दंड दो कि मैं पाताली अंधेरे की गुफा में के बिलों में, पाताली अंधेरे की गुफा के बिल में मैं बिल्कुल लापता हो जाऊं, अर्थात वहीं पर ही समाहित हो जाऊं। इतना दुख वह प्राप्त करना चाहता है। और आगे क्या कहता है, धुएं के बादलों में बिल्कुल मैं लापता, धुएं के बादलों में खो जाऊं, यानी एक ऐसे बादल जो धुएं से भरे हुए हैं और ऐसे दम घोटू जिसमें दम घुटता हो, ऐसे दम घोटू बादलों में मैं लापता हो जाना चाहता हूँ। लापता कि वहाँ भी तो तुम्हारा ही सहारा है। कवि ये भी स्वीकार करता है कि अगर मैं वहाँ पर भी लापता हो गया तो वहाँ पर भी तुम्हारी प्रेरणा मुझे साथ देती रहेगी, वहाँ पर भी मुझे सहारा मिलता रहेगा, क्योंकि तुमने मेरा जीवन इतना अच्छा कर दिया है, इतना प्रेरित कर दिया है कि वहाँ पर भी तुम्हारा सहारा मुझे मिलता ही रहेगा। कहाँ पर? उन अंधेरी गुफाओं के बिलों में भी और दम घोटू वाले बादलों में भी। तो इसीलिए कि जो कुछ भी मेरा है या मेरा जो होता सा लगता है या होता सा संभव है। अब इन दो पंक्तियों में क्या बता रखा है पहले आप सुन लीजिए। कवि कहता है कि जो भी कुछ मुझे मिलना वाला है या संभव है कि मुझे कुछ मिल जाए। जैसे आपके जीवन में भी ऐसा ही है कि आपने, आप कुछ कर रहे हैं, एक तो वो है, मतलब आप अगर प्लस टू क्लास में हैं तो आप प्लस टू क्लास में पढ़ रहे हैं, यानी बारहवीं कक्षा में पढ़ रहे हैं, वो तो आपको प्राप्त हो गया है। अब आगे क्या करना चाहते हैं वो भी आपने सोच लिया होगा। तो वो दो दो चीज और एक ऐसी चीज, तीसरी चीज जो संभव है कि ऐसा हो सकता है आपके जीवन में, मतलब आपने सोचा कुछ और लेकिन कुछ हो कुछ हो जाता है, तो संभावना तो है ना कि कुछ और भी हो सकता है। तो वो तीसरी चीज, ये तीनों चीजों में कवि अपने जीवन में भी यही बात कह रहा है कि मुझे जो कुछ प्राप्त है और जो कुछ मुझे मिलने वाला है या ऐसा संभव है कि मुझे कुछ मिल सकता है, तो ये तीनों अवस्थाओं में, ये तीनों अवस्थाएं तुम्हारे कारण ही मेरे जीवन में आई हैं या हो आएंगी। तो ऐसा ही कुछ पढ़ने जा रहे हैं, देखिए। इसलिए कि जो कुछ भी मेरा है, यानी मुझे जो कुछ भी प्राप्त है या मेरा होता सा लगता है, यानी जो मुझे लग रहा है कि मुझे मिल जाएगा, यानी जो मुझे मिलने वाला है, या होता सा संभव है, या संभव संभावनाएं हैं कि मुझे वो चीजें भी मिलने वाली हैं। एक बार फिर से देख लीजिए, कवि कहता है अपनी प्रिया को कि जो कुछ भी मेरा है या मेरा होने या होने की होने वाला है या होने की संभावना है, ये तीनों अवस्थाओं में सभी सभी कुछ वह तुम्हारे ही कारण के कार्यों का घेरा है। अर्थात तुम्हारे कार्यों के घेरे के कारण ही, यानी तुम्हारी प्रेरणा के कारण ही, तुम्हारे कार्यों की प्रेरणा के कारण ही वह मुझे प्राप्त हुआ है। आगे भी यही बात लिखी हुई है, कार्यों का वैभव है, कार्यों की संपत्ति है, कार्यों का घेरा और कार्यों का वैभव एक ही बात है। कार्यों का घेरा यानी कार्यों का सर्कल, ऐसा घेरा, ऐसा सर्कल जिसमें कार्य ही है, यानी प्रेरित प्रेरणा ही है, और कार्यों का वैभव का मतलब भी यही है कि कार्यों की संपत्ति है, मतलब एक ही बात है। तो यह सभी तुम्हारे कारण ही मुझे प्राप्त होगा, तुम्हारी प्रेरणा के कारण ही मुझे प्राप्त है। अब तक तो जो कुछ जिंदगी में जो कुछ था, जो कुछ है, सहर्ष स्वीकारा है। मुझे जो कुछ भी मिला है, जो कुछ होने वाला है, यह मैंने सब कुछ सहर्ष स्वीकार कर लिया है। क्यों? क्योंकि इसीलिए कि जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें प्यारा है, अपनी प्रिया को संबोधित करता है कि जो कुछ भी मुझे मिला है वह तुम्हें भी प्रिय है, इसीलिए मैंने अपने जीवन में ये सब कुछ सहर्ष स्वीकार कर लिया है, खुशी के साथ स्वीकार कर लिया है।
तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना और अगर आपका आज के टॉपिक से रिलेटेड या हिंदी विषय में किसी भी क्लास से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो या कोई सजेशन हो तो दिल में मत रखना, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। और एक आखिरी बात, इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद भी आपको इस चैनल के वीडियो देखने को नहीं मिल रहे या कम मिल रहे हैं तो सब्सक्राइब बटन के साथ इस बेल आइकन को दबा दीजिए, आपकी यह समस्या दूर हो जाएगी। धन्यवाद।